Hello friends, आज हम बनाएँगे एक पार्टी snacks जो कि घर के बहुत ही बेसिक सामान से हम बना के तैयार कर सकते हैं और इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। सबसे पहले मैंने पालक ली है, इसको अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसको मिक्सी के जार में डाल लेंगे और इसको बिना पानी ऐड किए हम इसको बीट करेंगे। पानी का इस्तेमाल इसमें बिल्कुल भी नहीं करना। तो चलिए ढक्कन बंद करके अब हम इसको बीट कर लेते हैं। देखिए पालक है जो हमारी, देखिए बीट हो चुकी है। अब हम इसको अलग बाउल में निकाल लेंगे। बहुत ही बेसिक सामान है जो हमारे घर में होते हैं, उससे ही बनाएँगे हम। ये ब्रेड ली है, मैंने वाइट ब्रेड ली है। आप कोई भी ब्राउन या मल्टीग्रेन कोई भी ले सकते हो। पीसेस को ऐसे रफली तोड़ के हम पालक में ऐड कर देंगे। ये अप्रॉक्सीमेट एक, एक कप के करीब पालक का पेस्ट है ये। मैंने इसमें पाँच ब्रेड के पीस डाल दिए हैं। तो अब हम इसको अच्छे से पालक में अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो हमारी जो ब्रेड है वो भी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। अच्छे से हम इसको मैश कर लेंगे, अपने हाथों से मैश कर लेंगे हम इसको, ताकि जो ब्रेड का कोई भी पीस इसमें नहीं रहना चाहिए। अच्छे से एक मुलायम आटे के डो की तरह हम इसको अच्छे से मैश करते हुए एक डो रेडी कर लेंगे। ये देखिए हमने बिल्कुल पालक और ब्रेड को बिल्कुल मुलायम बिल्कुल डो की तरह रेडी कर लिया है। इसमें बिल्कुल कोई ब्रेड का पीस नहीं रहना चाहिए। आप इस snacks को स्टोर करके भी रख सकते हो, एक महीने तक ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो देखिए हमने अब हम इसके लिए एक और वेजिटेबल की जो हमें चाहिए वो रेडी करते हैं। सबसे पहले मैंने टू टीस्पून इसमें ऑयल ऐड किया है। अब हम इसमें थोड़ा सा जीरा ऐड कर देंगे। थोड़ा सा हमने लहसुन को बारीक बारीक चॉप कर लिया है, वो ऐड करके हम इसको थोड़ा सा पका लेंगे। लहसुन का थोड़ा सा कच्चापन निकलने के बाद अब हम इसमें एक प्याज हमने ऐड किया है। प्याज को भी हम थोड़ा सा पका लेंगे। बहुत ज़्यादा ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का सा ही पकाएँगे। इसके बाद हम वेजेस लेंगे, अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिए। मैंने हरी, पीली, लाल शिमला मिर्च, गाजर और फूल गोभी ली है। अपने टेस्ट के हिसाब से आप कोई भी वेजेस ऐड करिए। और मैंने यहाँ पे फ्रोज़न कॉर्न का ऐड को ऐड किया है। इसको भी अब हम दो मिनट के लिए पका लेंगे।
इसके बाद मैंने दो से तीन बॉयल किए हुए पोटैटो लिए हैं। अगर आप पोटैटो ऐड नहीं करना चाहते तो आप इसकी जगह पे पनीर भी ऐड कर सकते हो, जहाँ आप कच्चे केले को बॉयल करके भी इसमें ऐड कर सकते हो, उसका भी बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। स्पाइसेस ऐड करेंगे। सबसे पहले मैं इसमें चिल्ली फ्लेक्स डाल रही हूँ, फिर इसमें ऑर्गेनो ऐड कर देंगे, धनिया पाउडर, नमक ऐड कर देंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। साथ में हम इसमें ऐड कर देंगे चाट मसाला। अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। बस इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे हम। इसके बाद हम इसमें हरा धनिया ऐड कर देंगे और गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और इन वेजेस को ठंडा होने देंगे। अच्छे से हरा धनिया को भी हम मिक्स कर देंगे वेजेस में। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही बढ़िया snacks बन के रेडी होते हैं ये। तो इधर हम पालक चेक कर लेते हैं। देखिए बहुत ही बढ़िया डो रेडी है। टेस्ट के हिसाब से इसमें थोड़ा नमक ऐड करेंगे, जीरा ऐड कर देंगे, चाट मसाला, और इसमें थोड़ा सा मैं मैगी मसाला डाल रही हूँ। इसे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा, बिल्कुल अलग टाइप का। तो इसके बाद जो हमने वेजेस रेडी की थी वो भी ठंडी हो चुकी हैं, अब वो भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे। आप ये बना के आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हो। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ में हम इसको बाइंडिंग के लिए इसमें हम कॉर्नफ्लोर ऐड कर रहे हैं। टू टेबल स्पून हमने ऐड किए हैं, बाकी अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप इसमें थोड़ा बहुत और डाल सकते हो। अच्छे से मिक्स करते हुए हम इसका एक डो रेडी कर लेंगे। देखिए हमारा जो डो है वो बहुत ही बढ़िया रेडी हो चुका है। इधर मैंने थोड़ा मैदा लिया है, उसका मैंने घोल रेडी कर लिया है। अब हम हाथों पे ऑयल लगाएंगे और आप इसको कोई भी शेप के लिए आप snacks रेडी कर सकते हो। आप टिक्की शेप भी बना सकते हो, कबाब शेप बना सकते हो। मैंने इसको सिलेंडर का शेप दिया है, आप कोई भी बना सकते हो। ये देखिए अब हम इसको मैदे की जो हमने घोल रेडी किया है उसमें डिप करेंगे। साथ में इधर मैंने ब्रेड क्रम्स लिए हैं। ब्रेड क्रम्स में हम अच्छे से snacks को रोल कर लेंगे। इससे एक तो बहुत ही क्रिस्पी बनेगा ऊपर से, अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं ये। ये देखिए अच्छे से हम इसको रोल करते हुए, इसके बाद हम अपने हाथों में इसको एक बार रोल कर लेंगे ताकि जो ऊपर एक्स्ट्रा ब्रेड क्रम्स हैं वो निकल जाए, ताकि जो हमारा तेल है वो ख़राब ना हो। तो ऐसे ही हम सारे snacks बना के रेडी कर लेंगे। देखिए हमने सारे snacks बना के रेडी कर लिए हैं, लेकिन हमें इस समय सारे की ज़रूरत नहीं है, तो हम इसको एयर टाइट कंटेनर में डाल के इसको फ्रीज़र में रख देंगे। आप इसको एक महीने तक फ्रीज़ कर सकते हो, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते। जब भी आपके गेस्ट आने हो, थोड़ी देर पहले आप इसको फ्रीज़र से निकालिए और आप इसको फ्राई कीजिए और इंजॉय कीजिए। तो देखिए मैं इसको एयर टाइट कंटेनर में रख दूँगी फ्रीज़र में। तो बाकी हैं जो अभी मैंने, मुझे थोड़े ही चाहिए, तो इसलिए मैं इसको हाफ इसमें फ्राई कर लूँगी। इधर मैंने कढ़ाई में तेल को गरम कर लिया है, तो इधर हम snacks को फ्राई कर लेंगे। अच्छे से क्रिस्प होने तक डालेंगे, बहुत ज़्यादा एकदम से नहीं डालेंगे। जितनी आपकी कढ़ाई में जगह हो उस हिसाब से डालें। एकदम से हमने इनको पलटना भी नहीं है, थोड़ी देर पकने के बाद फिर ही हम इसको उलट पलट करके इसको क्रिस्प ब्राउन होने तक पका लेंगे। उम्मीद है आपको रेसिपी अच्छी लग रही होगी। अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक का बटन जरूर प्रेस करें। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए हमारे जो snacks हैं बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बन के रेडी हो चुके हैं। ऐसे ही हमने सारे snacks बना के रेडी कर लिए हैं। देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं और मैं अंदर से दिखाती हूँ, अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और बहुत ही हेल्दी snacks हैं। इसमें सारी वेजेस हैं, पालक है, ऑलरेडी इसमें काफ़ी आयरन होता है। तो देखिए ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बन के रेडी हुए हैं। तो चलिए अब हम इनको सर्व करते हैं। उम्मीद है आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आप इसको किसी भी डिप के साथ सर्व करें। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you.